सभी बच्चों को मेरा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग इसलिए कि उसमें मॉर्निंग है, मॉर्निंग में वीडियो मैं बना रहा हूँ। देखिए, आज मैं ट्रिग्नोमेट्री क्लास एलेवेंथ का एक टॉपिक है general solution of trigonometrical equation. देखिए, वैसे तो इसके फार्मूले हैं, आप फार्मूले याद कर लीजिए, काम खत्म, ठीक है। लेकिन हम इसको आज ड्राइव कराएंगे कि फार्मूले आए कहाँ से, ठीक है। सबसे पहले तो वर्ड पकड़िएगा, ये इक्वेशन क्या होता है। आप जानते हैं जहां भी इक्वल का साइन लग जाता है उसे इक्वेशन कहते हैं, समीकरण कहते हैं। देखिए, हिंदी मीडियम वालों के लिए भी ये वीडियो लाभदायक है, क्योंकि जो मैथमेटिकल टर्म होते हैं वो हिंदी इंग्लिश में सेम होते हैं। एक आध वर्ड को छोड़ दीजिए अगर, तो लगभग सेम होते हैं ना। और इतनी तो अंग्रेजी आजकल आती है, जब से व्हाट्सएप का ज़माना आ गया है कि वो आप पिक्चर नहीं भेजते, पिक भेजते हैं, तो इसलिए कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। तो इक्वेशन का मतलब इक्वल टू आ जाए, और ट्रिग्नोमेट्री मतलब कोई ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन लिखा हो। तो कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन अगर लिखा हो, अननोन एंगल कोई हो, मान लिया हमने लिख दिया साइन एक्स, अब ये एंगल अननोन है, this angle may be thirty degree, may be forty five degree, और इस को इक्वल टू कर दिया हमने जीरो, तो ये हो गया trigonometric equation, ठीक है। तो trigonometric equation का सोल्यूशन कैसे निकालते हैं? अब आप कहेंगे भाई हम जानते हैं जीरो जो है वो साइन जीरो डिग्री की वैल्यू होती है, तो एक्स की वैल्यू जीरो आ जाएगी, क्या दिक्कत है आपको? अरे भैया, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है तो साइन पाई की वैल्यू भी तो जीरो होती है, साइन टू पाई की वैल्यू भी तो जीरो होती है, साइन थ्री पाई की वैल्यू भी जीरो होती है। तो बहुत सारे ऐसे एंगल हैं जिनकी वैल्यू जीरो होती है। तो हमको इसमें वो एंगल निकालने हैं जिनमें सबकी वैल्यू जीरो हो। बहुत सारे एंगल, जितने भी एंगल हमारे नोन हैं, ठीक है, तो उन्हीं को सॉल्व करना आज हम सिखा रहे हैं, ठीक है। इसको सीखने के पहले कुछ बातें समझ लेते हैं। देखिए, ये आपका कोऑर्डिनेट सिस्टम है। अगर मैं एंगल की बात करूं और इसे इनिशियल लाइन मान लूं, ये जो थोड़ा राइटिंग मेरी गंदी है, लाइनें टेढ़ी भागती हैं, लेकिन कंटेंट सीधा भागेगा, ठीक है। तो देखिए, ये आपका जीरो डिग्री की लाइन है ना, और अगर आप एंटी क्लॉकवाइज घूम के यहाँ पहुंच जाओगे, यहाँ पहुंच जाओगे, तो ये पाई बाई टू की लाइन है, जिसको कि नाइन्टी डिग्री कहते हैं। ये लाइन पाई की है और ये टू सेवेंटी की है, यानी थ्री पाई बाई टू की है। एक और राउंड कंप्लीट करके यहाँ फिर पहुंच जाओ तो ये टू पाई की लाइन है, ठीक है। अब सब में टू पाई प्लस करते चले जाओ तो आपको सब एंगल मिलते चले जाएंगे, ठीक है। और अगर आप इधर से उल्टा चलोगे यहाँ पर, तो ये माइनस पाई बाई टू की लाइन है, ये माइनस पाई की लाइन है, ये minus three pi by two की लाइन है, और ये यहाँ जाओगे तो माइनस की टू पाई लाइन है। क्योंकि आप जानते हैं जब एंटी क्लॉकवाइज आप एंगल मेजर करते हो तो एंगल पॉजिटिव होता है और क्लॉकवाइज एंगल नेगेटिव होता है।
अब आप कहेंगे क्यों भाई ऐसा होता है? ये जब आप फिजिक्स पढ़ेंगे, चूँकि एलेवेंथ क्लास का ये वीडियो है और एलेवेंथ में जब आपको सर्कुलर मोशन पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पर आपको एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पढ़ाया जाएगा। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पे जो डिस्प्लेसमेंट आपका क्लॉकवाइज होता है, सॉरी एंटी क्लॉकवाइज, उसकी डायरेक्शन होती है प्लस जेड एक्सिस, है ना, इसलिए वो पॉजिटिव लिया जाता है। और जो क्लॉकवाइज ऐसे डिस्प्लेसमेंट होता है, ऐसे बॉडी चलती है, तो ये अंगूठा हमारा हमारा जो है वो निगेटिव जेड में जा रहा है, इसलिए निगेटिव होती है। तो पहले इन एंगल्स को पहचान लीजिएगा, है ना, पहचान लिया, वेरी गुड। अब हम trigonometric equation का कंसेप्ट क्या है पहले उससे समझ लीजिए, फिर हम इसको सॉल्व करना सिखाते हैं। जैसे हमने आपसे कहा कि भैया ये बताओ साइन थीटा वन बाई टू है, अब आप उस थीटा की वैल्यू बताओ जिसमें साइन की वैल्यू वन बाई टू आती है। तो आप कहेंगे भैया ऐसा है कि साइन मैं पाई में नहीं लिख रहा हूँ, पाई में थोड़ा स्टूडेंट को लिखने में दिक्कत होती है, तो पाई में बाद में कन्वर्ट कर लीजिएगा। आप कहेंगे साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू वन बाई टू होती है, निकल गई वैल्यू, वेरी गुड। लेकिन किसी ने कहा भैया ये बताओ कि अगर मैं साइन थ्री सिक्सटी प्लस थर्टी कर देता हूँ, सॉरी वन एट्टी माइनस थर्टी कर देता हूँ, वन एट्टी माइनस थर्टी बोले तो वन फिफ्टी, तो इसकी वैल्यू भी तो वन बाई टू होती है। हमने कहा बात तो सही है। हमने कहा अगर मैं साइन थ्री सिक्सटी प्लस थर्टी कर दूं तब भी साइन थर्टी आएगा। <clears throat> आपने कहा ये बात सही है। हमने कहा साइन थ्री सिक्सटी प्लस ये वन फिफ्टी, वन फिफ्टी कर दूं तब भी वन बाई टू आएगी। आपने कहा ये बात सही है। तो भैया जब बहुत सारी बातें सही हैं तो आप उस एंगल को निकाल के दिखाओ <clears throat> जहां पर वैल्यू वन बाई टू होती हो, सब एंगल नहीं पता। तो उन सब एंगल्स बताने के लिए हमारे पास जो सोल्यूशन आता है वो आता है जनरल सोल्यूशन। देखिए जीरो से लेकर के तीन सौ साठ के बीच में जो भी वैल्यू आएगी उसको हम कहेंगे प्रिंसिपल सोल्यूशन, प्रिंसिपल सोल्यूशन, ठीक है, प्रधान सोल्यूशन। और जो सभी एंगल्स उसमें हो, मतलब थर्टी भी हो, वन फिफ्टी भी हो, तीन सौ नब्बे भी हो, और इसके आगे भी हो, इधर भी हो, उधर भी हो, वो कहलाता है जनरल सोल्यूशन, ठीक है। तो मैं इसको निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, प्रूफ कराने की कोशिश कर रहा हूँ, एक्सरसाइज तो बाद में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो जरा समझिएगा, पहले जीरो से स्टार्ट करते हैं। अगर साइन कॉस टेन में लेके हम चलेंगे, ठीक है। जैसे मान लिया पहला फार्मूला है कि अगर if Sine theta is equal to zero हो तो आपको वो सब एंगल निकालने पड़ेंगे जिनमें साइन जीरो आती है। हमने पढ़ा है कि साइन जीरो जीरो होता है, साइन पाई जीरो होता है, साइन टू पाई जीरो होता है, है ना। इधर से अगर घूमेंगे क्लॉकवाइज जाओगे तो माइनस पाई भी जीरो होता है। तो हमें वे सभी एंगल्स निकालने हैं। ज़रा समझिएगा, हम इसको समझाने के लिए थोड़ा सा टेक्निक लगाते हैं। देखो ये हमने क्वाड्रेंट बना लिए है ना, ये लाइन कौन से एंगल की होती है, जीरो। जब थोड़ा टेढ़ा टेढ़ी लाइन है उसको सीधी कर लीजिएगा, ये था थोड़ा सीधी कर लेते हैं, वैसे सीधी हम कर पाएंगे नहीं, फिर भी सीधी करने में दिक्कत क्या है। ये हमने लाइन बना ली, ठीक है। थीटा बनाने के लिए हमने क्या किया कि ये एक एंगल बनाया थीटा, ये ओ है, ए है और बी है। अगर मैं आपसे कहूं कि sine theta in triangle O A B, sine theta क्या होगा, in triangle O A B sine theta क्या होगा, तो आप कहेंगे साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपना हाइपोटेन्यूज, लंब बटे कर्ण आपने पढ़ा है, यानी साइन थीटा क्या आएगा, A B upon O A. बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं पूरा तन्मयता के साथ बहुत ध्यान से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। अब देखिए, आपने कभी जीरो वैल्यू करनी है आप साइन थीटा की वैल्यू, देखिए ये इसको ज-, अगर हम चाहें जीरो कर दें, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब मैं A B upon O A को जीरो कर रहा हूं, है ना। अच्छा, जब A B upon O A को जीरो करेंगे तो A B is equal to zero हो जाएगा। अब जरा सावधान, अगर मैं ए बी को जीरो करना चाहता हूं तो भैया ए बी जीरो होगा कैसे, सुनिए ध्यान से। ये जो लाइन है ना, ए बी को थोड़ा सा छोटा कर दो, जरा देखिए ध्यान से, ए बी को थोड़ा सा छोटा कर दो तो ये लाइन नजदीक आ जाएगी। ए बी को थोड़ा और छोटा कर दो, और छोटा कर दो, ये लाइन और नजदीक आ जाएगी। ये कौन सी लाइन चल रही थी, ये ओ ए वाली लाइन चल रही थी ना। और जब आप ए बी को पूरा जीरो कर दोगे तो भैया ये ओ ए लाइन जो है वो कहां पर आ जाएगी, वो आ जाएगी इस लाइन के ऊपर, है ना। यानी ओ ए जीरो होने का मतलब क्या होता है, O A जी, सॉरी, ए बी जीरो होने का मतलब क्या होता है, ए बी जीरो होने का मतलब होता है कि जो ओ ए लाइन है वो इस लाइन को कॉन्साइड करना शुरू कर देगी। सही मैंने कहा, यानी कि ए बी जीरो अगर आप लिख रहे हैं, इसका मतलब ये होता है कि जो ओ ए लाइन है, ओ ए कॉन्साइट coincide with O X, यानी ओ एक्स लाइन को ये कॉन्साइड करेगा। हम ओ एक्स भी कह सकते हैं, और ये लाइन चूंकि पूरी यहां से यहां तक है तो इसको ओ एक्स डैश भी लिख सकते हैं। यानी आपकी जो ओ ए लाइन है वो या इसके ऊपर आ गई, इस वाली लाइन पे आ गई, सही मैंने कहा। तो इसका मतलब जो एंगल्स इस लाइन पर होंगे वे सभी एंगल्स के लिए, के लिए ये जो ओ ए लाइन हो जाएगी वो इसको कॉन्साइड करेगी। सही कह रहा हूं? फिर समझने की कोशिश करिएगा। हमने कहा ए बी जीरो कर दीजिए, ये ए बी जीरो कर दीजिए। जब आप ए बी को जीरो कर दोगे भैया तो ए बी जीरो तभी होगा ना जब ये कम होते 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 यहां पर आ जाए। तो इसका मतलब अगर ए बी जीरो हो गया पूरा, ये गायब हो गया, इसको दोबारा ड्रा कर दें, अगर ए बी जीरो हो गया तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ओ ए लाइन इधर थी ना वो इस पर कॉन्साइड करने लगी, इस पर आ गई। तो यानी कि ओ ए लाइन जब इस पर आ जाएगी, ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्स डैश एक्सिस कहलाती है ना। तो इसको चाहे आप ओ एक्स एक्सिस कहो चाहे ओ एक्स डैश एक्सिस कहो। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब ओ ए लाइन इस एक्सिस पर आएगी तो ए बी की वैल्यू जीरो होगी और तब जाकर के साइन थीटा जीरो होगा। तो यानी कि थीटा की वो वैल्यू हमको लेनी है जिसपे ए बी जीरो हो जाए, यानी कि ये जो लाइन है ओ ए वो इस पर कॉन्साइड करे। ठीक है, तो अब बताइए यहां पर कौन कौन से एंगल होते हैं। तो हमने कहा एक तो जीरो डिग्री ये होता है, इसको इधर ले जाओ तो यहां पर पाई आ जाएगा 180, और घूम के जाओ तो 2 पाई आ जाएगा, और घूम के जाओ तो 3 पाई आ जाएगा, और घूम के जाओ तो 4 पाई आ जाएगा, और घूम के जाओ तो 5 पाई आ जाएगा। ये सभी वो एंगल हैं जो इस लाइन पर हैं, और जब हम इस लाइन पे आ जाएंगे तो उसमें साइन थीटा जीरो आ जाएगा। सही कहा मैंने? बिल्कुल सही कहा। अच्छा, अगर आप इस उल्टा जाओगे, ऐसे इधर से घूम के जाओगे तो यही आपका माइनस पाई हो जाएगा, उल्टा घूम के इधर जाओगे तो ये माइनस का 2 पाई हो जाएगा। लाइन तो वही है आपकी। और एक राउंड घूम के जाओ तो माइनस का 3 पाई हो जाएगा, एक और लाइन, लाइन घूम के जाओ माइनस का 4 पाई हो जाएगा। तो यानी ये थीटा की जितनी वैल्यू है, 0 है, पाई है, 2 पाई है, 3 पाई है, 4 पाई है, माइनस पाई है, माइनस 2 पाई है, ये सभी आपके वो एंगल्स हैं जो साइन थीटा को जीरो कर सकते हैं। Have you got it? Yes sir. सुनिए ध्यान से, इसका मतलब सो यहाँ थीटा क्या आएगा? सो थीटा आप कहेंगे जीरो भी आ सकता है, पाई भी हो सकता है, 2 पाई भी हो सकता है, 3 पाई भी हो सकता है, टैक टैक टैक, माइनस पाई भी हो सकता है, माइनस टू पाई भी हो सकता है, टैक टैक टैक, यानी कि ये एन पाई होगा।
ये जनरल सोल्यूशन का फार्मूला हो गया, जहां n क्या है, where n belongs to integer, integer में भी पॉजिटिव, इंटीजर में भी नेगेटिव। तो आपको फार्मूला ये याद करना है, ठीक है। This is the process to find the formula कि आखिर भाई साहब ये आए कहां से हैं। तो अगर साइन थीटा जीरो है तो थीटा की जनरल वैल्यू, यानी जनरल वैल्यू का मतलब वो सभी एंगल्स जो यहां रखने पर जीरो दे दें, they are the this sine theta is equal to n pi. Have you got it? Now next formula. देखिए दूसरे फार्मूले में है अगर कॉस थीटा जीरो हो, हम जीरो के लिए केस लेके चल रहे हैं, ठीक है। इसके बाद जीरो नहीं होगा तब क्या करेंगे, तो फिर वो भी आएगा, चिंता मत करिए। अगर कॉस थीटा जीरो हो जाए तो जरा इस ट्रायंगल को देखिए। अच्छा ये लाइनें आपको भी पहचा-, पहचान में आ गई थी, zero two pi three pi, sorry zero pi two pi three pi, उल्टा जाओगे तो minus pi minus two pi minus three pi, ठीक है। ये pi by two minus pi three pi by two, ठीक है। उल्टा जाओगे तो minus pi by two minus three pi by two, ठीक है। उल्टा मतलब एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज की बात मैं कर रहा हूँ। अच्छा अगर यहाँ पर हम कॉस थीटा की बात करें तो इस डायग्राम के हिसाब से कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, आधार बटे कर्ण होता है ना, यानी कि O A upon O A upon O B, और आप कह रहे हैं इसकी वैल्यू क्या है, जीरो, यानी कि आपके कंडीशन के हिसाब से ओ ए जीरो है, यानी थीटा की वो वैल्यू जो ओ ए को जीरो कर दे, ओ ए बोले तो ये जीरो हो जाए। अब जरा समझने की कोशिश करिए, अगर ओ ए जीरो हो जाएगा तो क्या होगा, ये खिसक खिसक के खिसक खिसक के इधर आ जाएगा। समझने की कोशिश करिएगा, अगर ओ ए मान लिया इतना हो गया है ना, तो आपका ट्रायंगल क्या बनेगा, आपका ट्रायंगल भैया बनेगा ये, नहीं बनेगा, ठीक। ओ ए और कम कर दो, ट्रायंगल बनेगा ये। तो कुल मिलाकर के ये जीरो होने के लिए जरूरी क्या है कि ये वाली लाइन जो है वो यहां पर कॉन्साइड कर जाए। समझ में बात आ रही नहीं आ रही? फिर समझ लीजिएगा इसको, ठीक है। अब आप कहेंगे साहब ये समझने की जरूरत नहीं, फार्मूला बताओ भाई, वो फार्मूला तो बाद में आ ही जाएगा, वो तो कर ही लोगे, उसमें क्या दिक्कत है। देखो ध्यान से भाई, आप कह रहे हैं ट्रायंगल ओ ए बी है, आप कह रहे हैं ओ ए को जीरो कर दो, तो भैया जीरो आएगा जब ए बी खिसकना शुरू करेगा, इधर खिसक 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 खिसक, और जब ये ए बी खिसक करके यहां पर भाई साहब आ जाएंगे, ये वाली लाइन पर आ जाएंगे, तो ये वाला जो ओ ये है आपका, ये जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब ओ ए जीरो कब होगा, जब ए बी वाई एक्सिस पर कॉन्साइड करेगा, यानी कि इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब A B coincide with Y axis, with Y axis, सही कहा मैंने, ठीक है। इसका मतलब वाई एक्सिस के जो भी एंगल्स होंगे, जब हम वाई एक्सिस के एंगल लेंगे उस कंडीशन में ये चीज जीरो हो जाएगी, वो जीरो हो जाएगी, यानी कि ए बी वाई पे आ जाएगा। तो वाई पे जो भी एंगल होंगे वो इसको सेटिस्फाई करेंगे थीटा की वैल्यू, तो थीटा की वही जनरल वैल्यू होगी, है ना। देखो ध्यान से, अब अभी हम बता चुके हैं, दोबारा बता देते हैं।
देखिए ये हमने कहा ओरिजिन है, ये लाइन एक्स एक्सिस है, ये लाइन माइनस एक्स भी कह सकते हैं, एक्स डैश भी कह सकते हैं, ये लाइन वाई एक्सिस है, ये लाइन वाई डैश है। देखो जब मैं वाई एक्सिस पे आऊँगा तो दो तरीके से वाई एक्सिस पे मैं आ सकता हूँ। ये पूरी वाई एक्सिस है, देखिए अब आप इधर जाओगे नेगेटिव वाई, इधर जाओगे तो पॉजिटिव वाई, लेकिन है तो वाई एक्सिस ना। अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज जाता हूं तो पहले ये भाई साहब मिलेंगे, किस एंगल पे मिलेंगे? आप कहेंगे 90 पे मिलेंगे, तो 90 को रेडियन में क्या कहते हैं, पाई बाई टू। फिर इधर पहुंचे इसी वाली एक्सिस पे, तो हम कितने एंगल से घूम गए, 270 से घूम गए। जब 270 से घूम गए तो ये भाई साहब कौन मिले, थ्री पाई बाई टू, ठीक। फिर घूम के गए, यहाँ पर पहुंचे, ये मिले फाइव पाई बाई टू। इधर घूम के आए, ये मिले सेवन पाई बाई टू। बात समझ में आ रही? आपने कहा हम ऐसे नहीं जाएंगे, हम तो उल्टा चलेंगे। आप जाओ एंटी क्लॉकवाइज, हम तो घड़ी के चलने के डायरेक्शन चलेंगे। चलो भैया, जब आप इधर चलना शुरू करोगे तो पहले आएगा 90 निगेटिव, तो यानी कि माइनस पाई बाई टू। इधर जाओगे ये मिलेंगे minus three pi by two, उल्टा आओगे ये मिलेंगे माइनस फाइव बाई टू। मिलेंगे वही ना, आप जा अलग डायरेक्शन में रहे हो लेकिन मिलेंगे तो वही भाई साहब। तो ये थीटा की वो सभी वैल्यूज हैं जो यहाँ पर रखने पर हमारी जो ओ ए साइड थी वो जीरो हो रही थी और ए बी वाई एक्सिस पर कॉन्साइड कर रही थी। तो इसका मतलब अगर मैं कहूँ थीटा की कौन सी वैल्यू है, तो आप कहेंगे देखो भैया <clears throat> पाई बाई टू है वो प्लस माइनस है, थ्री पाई बाई टू है plus minus, five pi by two है प्लस माइनस। अगर ध्यान से इसको देखिए तो ये odd multiple of pi by two है, मतलब विषम गुणांक है पाई बाई टू का। तो थीटा की अगर जनरल लिखें तो आप लिखेंगे टू एन प्लस वन। देखो अगर एन को वन रखोगे, अभी मैं रख के दिखाता हूँ, into pi by two, जहां पर एन क्या है, n belongs to integer. Actually में अब आप कहेंगे भैया इंटीजर तो आई से रिप्रेजेंट होता है। देखिए दो चीजें हैं, वो स्पेलिंग से आप करते हैं, इंटीजर जेड से ही होता है, नहीं आपका कहीं जेड तो कॉम्प्लेक्स नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है तो सी भी करता है। जेड एक्चुअली में एक वर्ड है, जहलन एक बुक है जो इंटीजर पे लिखी गई है, वो वहां से जेड आया है ना। देखिए अगर मैं जेड को वन रख देता हूँ, जीरो रख देता हूँ, तो जीरो करोगे तो पाई बाई टू आ जाएगा, ये वाला एंगल आ गया। देखो अगर वन करोगे तो दो एक कम दो, दो प्लस एक तीन, तीन पाई बाई टू आ गया, ठीक है। अगर आप टू रखोगे, दो तीन चार एक पाँच, फाइव पाई बाई टू आ जाएगा। तो आप एन रखते जाओ सभी एंगल निकल आएंगे। क्योंकि इंटीजर नेगेटिव भी होते हैं तो जब माइनस वन रखोगे तो माइनस वन पे माइनस वन आएगा तो ये वाला एंगल आ जाएगा, फिर minus three pi by two आ जाएगा, फिर minus five pi by two आएगा। तो एन की वैल्यू रखने पर सभी वैल्यूज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो this is the general value of cos when theta cos theta is equal to zero. ये एक जीरो के केस का कंसेप्ट है, ठीक है, नोट करिए इसको।
अब देखिए अगर tan थीटा जीरो है, उस डायग्राम को दोबारा देखिए, tan थीटा क्या होता है, base upon perpendicular upon base. आपने साइन कॉस टेन पढ़े होंगे ना, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, आपने पढ़ा होगा पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, S C T, sine theta P upon H, perpendicular upon hypotenuse, cos theta B upon H, base upon hypotenuse, tan theta P upon B, perpendicular upon base. तो यानी कि इसके हिसाब से परपेंडिकुलर आ गया ए बी और बेस आ गया ओ ए, और ये इक्वल टू जीरो है। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई साहब ए बी की वैल्यू जीरो आ जाएगी। इसके साइन के केस में भी आप बता चुके हो कि ए बी जीरो आने की कंडीशन क्या कब होगी, जब ओ ए कम होते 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 इस वाली लाइन पर लाई करेगा, उसमें ए बी जीरो होगी ना। <clears throat> तो ए बी जीरो होने का मतलब क्या होता है कि O B coincide, coincide with X axis, with X axis. जब मैं एक्स एक्सिस की बात करता हूं तो भैया ये दोनों एक्सिस पूरी लाइन की बात मैं कर रहा हूं, वो उधर भी जा सकता है इधर भी जा सकता है। और अभी मैं बता चुका हूं, यानी एक्स एक्सिस पर जो भी एंगल हम लेंगे, जो भी एंगल लेंगे उसके लिए ए बी जीरो होगा, और जहां भी ए बी जीरो होगा वो टेन थीटा बराबर जीरो को सेटिस्फाई करेगा। और अभी हम एंगल बता चुके हैं कि इस वाले पे एंगल कौन से होते हैं, जीरो होता है, पाई होता है, टू पाई होता है, थ्री पाई होता है, याद करिए अभी साइन वाले केस में आया था। अब आप क्लॉकवाइज चलोगे तो ये माइनस पाई होता है, ये माइनस का टू पाई होता है, इस प्रकार से बहुत सारे एंगल होते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूँ जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, यानी वो सभी जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, यानी वे, वे सभी एंगल जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करें, तो आप कहेंगे थीटा इज इक्वल टू यहाँ भी एन पाई होगा, ठीक है, जहां एन क्या है, एन बिलोंग्स टू इंटीजर। आप एन को रखते जाओ, जितने भी एंगल्स होंगे दुनिया में <clears throat> इस एक्सिस पर वो इसको सेटिस्फाई करेंगे। तो this is the case of tan theta. वैसे तो आपको साइन कॉस टेन के ही फार्मूले याद करने, कॉट आएगा तो टेन को पलट दीजिएगा, सेक आएगा तो कॉस को पलट दीजिएगा, सेक जीरो होता नहीं, कोई भी एंगल सेक का जीरो नहीं देता, क्योंकि सेक थीटा की वैल्यू माइनस वन से छोटी होती है, प्लस वन से बड़ी होती है। माइनस वन वन के बीच में लाई नहीं करती, कॉसेक भी लाई नहीं करता है। तो साइन कॉस टेन ही याद करिए, सेक कॉसेक कॉट याद करने की जरूरत नहीं है। कॉट कर सकते हैं, लेकिन कॉट हम काहे को याद करें, हम कॉट थीटा जो भी आएगा हम टेन लिख देंगे, टेन में पलट देंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया जब जीरो के केस हो, ठीक है। अब अगर और सी वैल्यू है तो कैसे निकालेंगे, देखिए ध्यान से।
अब देखिए अगर sine theta is equal to sine alpha हो, अल्फा का मतलब जैसे मैं अभी आपसे कह रहा था कि sine theta is equal to one by two है, तो किसकी वैल्यू वन बाई टू होगी, तो आपने कहा साइन थर्टी होगी, तो साइन थर्टी आपका अल्फा हो गया। लेकिन आपको हर वो एंगल निकालना है जो आपको वन बाई टू दे, तो साइन वन, वन फिफ्टी भी दे रहा था। तो वैसे अगर sine theta is equal to sine alpha है तो थीटा की हर वो वैल्यू निकालिए जो आपको ये वैल्यू दे। ये साइन अल्फा बोले तो साइन थर्टी वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, वैसे तो फॉर्मूला याद करना होता है, लेकिन मान लीजिए यही डेरिवेशन आ गया तो क्या करेंगे, देखो ध्यान से, इसको इधर शिफ्ट करके ले आओ, बस इक्वेशन सॉल्व करना है ना, समीकरण बनाना है, तो आएगा sine theta minus sine alpha is equal to zero. अब sine C minus sine D का हमने फॉर्मूला पढ़ा है, sine C minus sine D का फॉर्मूला होता है two cos C plus D by two into sine C minus D by two. ये बताया गया है, इसके पहले जो चैप्टर्स हैं उनमें फॉर्मूला यूज भी हुआ है। तो यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं two cos theta plus alpha by two और into sine theta minus alpha by two. Actually हमको थीटा निकालना इक्वल टू जीरो, ये होगा। अच्छा, ये दोनों मल्टीप्लाई में लिखे हुए हैं, तो जब दो फैक्टर मल्टीप्लाई में लिखे होते हैं और इक्वल टू जीरो होता है तो हमने कंसेप्ट पढ़ा है कि अगर कहीं पर x इंटू वाई जीरो हो तो या तो x जीरो होगा या तो y जीरो होगा या तो दोनों जीरो होंगे। दो चीज का मल्टीप्लाई जीरो तभी हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, एक बार साइन को जीरो कर देंगे, एक बार कॉस को जीरो कर देंगे, ठीक है। तो एक बार मैं कॉस को जीरो करता हूं तो इसका मतलब ये क्या आएगा, क्या, cos theta plus alpha by two is equal to zero. अभी आप याद करिए जब कॉस की वैल्यू जीरो हुआ करती थी तो ये एंगल कितना निकलता था, two n plus one pi by two. <clears throat> इसका मतलब ये हुआ कि theta plus alpha by two की जो जनरल वैल्यू होगी वो कितनी निकलेगी, two n plus one pi by two. अभी यही तो बताया गया था। अच्छा, इस टू से इस टू को हमने कैंसिल कर दिया, तो यहां से अब चूंकि निकालना किसकी वैल्यू है, निकालना थीटा की वैल्यू है ना, थीटा की वो वैल्यू जो सभी वैल्यू को सेटिस्फाई करे। तो यानी कि यहां से जब थीटा निकालेंगे तो आएगा two n plus one pi minus alpha, इसको इक्वेशन वन डाल दीजिए, ठीक है। यानी ये कॉस से निकल के आया, यानी ये odd multiple of pi minus alpha है, ठीक है। अब इसको जीरो कर दिया हमने कि भाई sine theta minus alpha by two is equal to zero. तो अभी हम बता चुके हैं साइन थीटा जीरो होता है तो थीटा की वो सभी वैल्यू जो आपको साइन की वैल्यू को जीरो कर दे तो वो क्या निकल के आया था, theta minus alpha by two बराबर एन पाई बताया था, याद करिए अभी आप। तो थीटा माइनस अल्फा क्या हो जाएगा, टू एन पाई, तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, two n pi plus alpha. जरा इन दोनों इक्वेशंस को, चूंकि हमको एक ऐसे थीटा की वैल्यू निकालनी है जो इन दोनों को सेटिस्फाई करे, क्योंकि थीटा जब रख, एन रखे तो ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। तो जरा ध्यान से देखिए, बाई इक्वेशन वन एंड टू, वन और टू से जब जनरल वैल्यू ऑफ थीटा निकालेंगे तो निकल के क्या आएगी, सावधान, general value of theta, general value को जीवी लिखे दे रहे हैं, जनरल वैल्यू ऑफ थीटा। देखो थीटा इज इक्वल टू, देखिए जब एन को आप रखते हैं जीरो तो यहाँ वन पाई आता है, यहाँ जीरो आता है। जब एन को रखेंगे वन तो यहाँ पर थ्री पाई आएगा, यहाँ टू पाई आएगा। एन को रखेंगे टू तो यहाँ पर फाइव आएगा, यहाँ फोर आएगा। यानी एन को रखने पर ये पाई दे रहा है, थ्री पाई दे रहा है, फोर पाई दे रहा है, ये जीरो दे रहा है, टू पाई दे रहा है, यानी ये इवन मल्टीपल दे रहा है, ये ऑड मल्टीपल दे रहा है। तो यानी हम यहाँ पर लिखेंगे एन पाई। क्यों? एन को रखेंगे वन तो वन पाई, एन को रखेंगे वन तो वन पाई आ जाएगा, ऑड नंबर। एन को रखेंगे टू तो फोर पाई आ जाएगा, सॉरी हाँ फोर पाई आ जाएगा, यहाँ से फाइव आ जाएगा। तो यानी कि एन की वैल्यू रखते जाएंगे तो आपको ये दोनों मिलते जाएंगे, कभी इवन कभी ऑड। अच्छा, यहाँ ये प्लस है, यहाँ ये माइनस है, सॉरी उल्टा बोल गया, यहाँ ये माइनस है, वहाँ वो प्लस है, तो हम यहाँ लिखेंगे plus minus one to power n alpha. ये आपकी जनरल वैल्यू ऑफ थीटा होती है साइन के केस में। मतलब जब एन को रखो जीरो, जरा एन को रखोगे जीरो तो ये तो जीरो, ये तो वन हो जाएगा ना, अल्फा मिलेगा, और ये जीरो हो जाएगा तो आपको अल्फा मिल जाएगा। एन को रखोगे वन, जब वन रखोगे ना तो माइनस वन की पावर वन क्या होता है, माइनस वन की पावर वन वन होता है कि माइनस वन होता है? भाई माइनस की पावर ऑड करोगे तो नेगेटिव आएगा ना, तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा, यहाँ वन पाई हो जाएगा, टू रखोगे तो प्लस आएगा, तो एन को रखते जाओगे तो ये प्लस माइनस मिलता जाएगा, कभी प्लस कभी माइनस कभी प्लस कभी माइनस, तो ये दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है। तो this is the general value of theta in the case of sine. ठीक है, अब देखिए अगर कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा है, इसका मतलब समझ लीजिएगा पहले। जैसे मैंने आपसे कहा कि भैया cos theta is equal to one by two है, किस एंगल की वैल्यू होती है, तो आपने फट से आंसर दिया कि भाई कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है। हमने कहा अरे वाह, कॉस थ्री सिक्सटी माइनस सिक्सटी की वैल्यू भी यही होती है। तो बहुत सारे एंगल होंगे, बार बार तीन सौ साठ तीन सौ साठ रोटेट करते रहो, आपको बार बार वही एंगल मिलता रहेगा। तो हमने कहा वो वैल्यू थीटा की बताओ जो जितनी भी थीटा की वैल्यू हो वो वन बाई टू दे, तो that is a general value of theta. ठीक है, तो देखो इसको कैसे करेंगे, तो सबसे पहला वही काम है, चूंकि इक्वेशन सॉल्व करके थीटा निकालना है तो इसको इधर शिफ्ट करके ले आओ, तो क्या आएगा, cos theta minus cos alpha is equal to zero. अब हमारे पास एक और फार्मूला, बोले अरे दादा फार्मूला है फार्मूला, भाई देखो मैथमेटिक्स में फार्मूले तो होंगे होंगे, ठीक है। हमने फार्मूला पढ़ा है कि cos C minus cos D अगर है तो इसको लिखेंगे minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. देखो कंफ्यूज मत होइएगा, अगर आप यहाँ माइनस लगा देते हो तो यहाँ पर sine C minus D by two लिखा जाता है, अगर ये माइनस नहीं लगाते हो तो वहाँ डी माइनस सी हो जाता है, पलट जाती वैल्यू, तो ये कंफ्यूज मत होना। तो मैं यही वाला अप्लाई कर रहा हूँ। तो यहाँ से हमने क्या किया, माइनस कॉमन ले लिया, माइनस बाहर लिख दिया, two sine theta plus alpha by two into sine theta minus alpha by two is equal to zero कर दिया, <clears throat> ठीक है। <clears throat> अब वही चीज़, दो चीज़ मल्टीप्लाई में अगर जीरो होता है तो भाई एक्स इंटू वाई जीरो है तो या तो एक्स जीरो होगा या तो वाई जीरो होगा, तो एक बार इसको जीरो कर दो, तो two sine theta plus alpha by two is equal to zero. Two तो हटा दीजिए, टू उधर जाके अपने आप जीरो हो जाएगा, काम खत्म। देखिए टू से कोई मतलब भी नहीं है। अब ये चीज़ जीरो कब होती है, तो अभी हम बता चुके हैं आपको। तो इसका मतलब theta plus alpha by two किसके इक्वल होगा, साइन के केस में एन पाई, तो थीटा प्लस अल्फा क्या होगा, टू एन पाई, तो थीटा की वैल्यू क्या आएगी, two n pi minus alpha. ये पहली इक्वेशन आई है जब हमने इसको जीरो किया है। अभी साइन वाला केस हम एक्सप्लेन कर चुके हैं, ठीक है। जब दूसरा फैक्टर लेंगे, sine theta minus alpha by two zero करेंगे तो theta minus alpha by two क्या होगा, आप कहेंगे भाई एन पाई होगा। अब ये ना बना कहाँ से होगा, ठीक है। तो थीटा माइनस अल्फा की वैल्यू क्या होगी, टू एन पाई हो जाएगी। तो थीटा इज इक्वल टू क्या होगा, two n pi plus alpha. इसको इक्वेशन टू डाल दो। जरा इन दोनों को ध्यान से देखिए, यहाँ भी टू एन पाई, यहाँ भी टू एन पाई, एक बार प्लस एक बार माइनस। इसका मतलब क्या होता है, अगर दोनों को हम देखें बाई इक्वेशन वन एंड टू, तो जब आप जनरल वैल्यू ऑफ थीटा लिखेंगे तो आएगा theta is equal to two n pi plus minus alpha. तो ये वैल्यू आपकी आई है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए। अब इसको मैं अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। ये जो अल्फा होता है ना, ये पहली वैल्यू होती है। जैसे मैं अभी कॉस वाला एक एग्जाम्पल ले रहा था, तो कॉस वाला जब एग्जाम्पल लेंगे भाई, इसको अप्लाई कैसे करेंगे, अगर हम कहें cos theta is equal to one by two है, तो आपको जो आपकी इनिशियल लाइन होती है ना, ये वाली जहां से एंगल नापते हो, वहां से जो सबसे नजदीक एंगल मिले उसे चूज करिए, उसे उठाइए। तो आप कहेंगे साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू ये होती है, तो सिक्सटी बोले तो sine pi by, sorry sine कहाँ से आ गया, कॉस, कॉस 60 डिग्री की वैल्यू होती है, इसका मतलब इसको क्या लिखेंगे, कॉस पाई बाई थ्री। अब देखो ये थीटा है और ये अल्फा है, तो जब जनरल वैल्यू ऑफ थीटा लिखेंगे, जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू क्या आएगा, two n pi plus minus pi by three. बस यही आंसर हो गया। आपको प्रूफ नहीं करना है, जहां एन बिलोंग्स टू इंटीजर ये लिखना पड़ेगा, है ना। तो ये अप्लाई करने का तरीका होता है। फार्मूला मालूम होना एक अलग कंसेप्ट होता है और फार्मूले को अप्लाई करना, जैसे कभी <clears throat> मम्मी यूट्यूब से देख करके खाना बनाना सीखती हैं तो वो भी कम नहीं है। वो हिंदी में बताएंगे और बाद में बताएंगे गार्लिक चॉप करना है, आप गार्लिक ढूंढ रही मिल ही नहीं रहा, वो लहसुन बताते नहीं है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि फार्मूला हमको मालूम होता है, हम अप्लाई कैसे करें, तो this is the pattern to apply the formula, ठीक है। जीरो के केस में तो डायरेक्ट आप लिख देंगे, ठीक है, ओके। अब अगर tan theta is equal to tan alpha हो तो क्या करेंगे? अब देखिए टेन में तो कोई tan C minus tan D होता नहीं है, तो हम इसको इधर शिफ्ट करके साइन काज में कन्वर्ट कर दें, क्योंकि साइन काज बड़े ही बेचारे हीरो हैं, जहां भी कोई, कोई दिक्कत आती है हेल्प करते हैं हम लोगों की। जीरो आपने पढ़ा है टेन थीटा होता है साइन अपान कॉस, तो इसको क्या ले सकते हैं आप, इसको ले सकते हैं sine theta upon cos theta minus sine alpha upon cos alpha is equal to zero. आप क्या करेंगे, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, चलिए ले लेते हैं एलसीएम। एलसीएम क्या हो जाएगा, cos theta into cos alpha, ये यहाँ मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो आएगा sine theta into cos alpha minus cos theta into sine alpha is equal to zero. अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो भाई साहब चले जाएंगे जीरो के साथ, नमस्ते हाय बाय बाय चले गए। ये लिखा है sine A cos B minus cos A sine B, ये साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है और इक्वल टू जीरो है। अब जरा इसको थीटा मानो और जीरो के केस में साइन के लिए क्या बताया गया था, एन पाई, यानी कि theta minus alpha is equal to n pi, तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन पाई प्लस अल्फा। ये टेन के केस में फार्मूला होता है जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, ठीक है। तो ये आपका एन बिलोंग्स टू इंटीजर, ये लिखना जरूरी है कि एन भाई साहब हैं कौन। अब जरा इसको गार्लिक वाले सिस्टम से इसको लिख लेते हैं, ठीक है। अगर मैंने एक एग्जाम्पल लिया कि भाई tan theta is equal to one होता है, तो वन वो पहली वैल्यू बताओ जो इनिशियल लाइन से जहां से आप एंगल मेजर करते हैं वहां से पहली वैल्यू कौन सी है, वो है 45 डिग्री, यानी इसको लिख सकते हैं tan theta is equal to tan, radian में लिखते हैं पाई बाई फोर। आप 45 लिखिए, बाद में उसको पाई से मल्टीप्लाई करके और 180 से डिवाइड कर दो।
बोले अच्छा हम कोई पागल हैं, हमको आता नहीं है। अरे आपको आता है, आप डायरेक्ट लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। मान नहीं आता तब क्या करेंगे? तो आप जब जनरल वैल्यू ऑफ थीटा लिखेंगे, जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, एन पाई प्लस अल्फा बोले तो pi by four, this is your answer. यहाँ प्लस माइनस नहीं होता, ध्यान रखिएगा, where n belongs to integer, n integer को बिलोंग करता है, ठीक है। तो ये आपके जीरो के केस में हुआ और ये नॉन जीरो के केस में हुआ, जब जीरो नहीं है तब क्या करेंगे, ठीक है। <clears throat> देखिए अगर sine square theta is equal to sine square alpha तो क्या करेंगे? आप कहें अरे अरे भाई स्क्वायर हटा देंगे, स्क्वायर रूट लगा देंगे, लेकिन एक दिक्कत आएगी, जब आप स्क्वायर हटाओगे ना, स्क्वायर रूट यहाँ प्लस माइनस में आएगा, तो प्लस के लिए अलग सॉल्व करना पड़ेगा, माइनस के लिए अलग सॉल्व करना पड़ेगा। तो एक ऐसा फॉर्मूला बनाते हैं जो ये सबके लिए सेटिस्फाई हो जाए। देखो ध्यान से, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है कॉस टू थीटा का, one minus two sine square theta, तो साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होगी यहाँ से, one minus cos two theta by two. भाई स्क्वायर में हमको नहीं मालूम ना, तो हम मल्टीपल ऑफ एंगल में चेंज कर लेते हैं। तो एक्चुअली जहां पर ये साइन स्क्वायर थीटा है वहां क्या ले सकते हैं, इसको ले सकते हैं one minus cos two theta upon two. इसको क्या ले सकते हैं, one minus cos two alpha upon two. ये टू टू कैंसिल हो गया, तो आएगा one minus cos theta is equal to one minus cos two theta, two theta is equal to one minus cos two alpha, one भी कैंसिल हो जाएगा, तो टू थीटा बराबर क्या लिख रहा हूं भाई, कॉस टू थीटा बराबर कॉस टू अल्फा। अभी आप पढ़ चुके हैं, अभी आप पढ़ चुके हैं कि अगर कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा होता है तो थीटा इज इक्वल टू क्या बताया था, two n pi plus minus alpha होता है ना। तो इसका मतलब अगर आप जनरल वैल्यू ऑफ थीटा लिखेंगे, जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, तो थीटा की जगह यहाँ क्या लिखा है, टू थीटा, तो थीटा को लिख दो टू थीटा और अल्फा को टू अल्फा, तो क्या हो जाएगा, two theta is equal to two n pi plus minus two alpha, two से डिवाइड कर दो तो theta is equal to n pi plus minus alpha. ध्यान रखिएगा ये फार्मूला सबके लिए सेम होगा स्क्वायर में, ठीक है। तो ये फार्मूला कॉस के केस में हो गया। अब नेक्स्ट है अगर cos square theta minus is equal to cos square alpha हो, स्क्वायर में हम स्क्वायर रूट लगा के प्लस माइनस करके सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम एक फार्मूला बनाना चाहते हैं। तो कॉस टू थीटा का एक और फार्मूला होता है two cos square theta minus one. तो जहां पर कॉस स्क्वायर थीटा है वहां लिख सकते हैं one plus cos two theta upon two. तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप one plus cos two theta upon two is equal to ये one plus cos two alpha upon two लिख सकते हैं ना। तो टू और टू कट जाएगा, वन वन कैंसिल हो जाएगा, तो आएगा cos two theta is equal to cos two alpha. ये वही फॉर्मूला फिर बन गया। तो जब जनरल वैल्यू ऑफ थीटा निकालेंगे तो क्या आएगा, two theta is equal to, एक मिनट, Two n pi plus minus two alpha, तो टू से डिवाइड करोगे थीटा इज इक्वल टू आएगा n pi plus minus alpha. तो इसके लिए वही फार्मूला निकला जो साइन के केस में निकला हुआ था। अभी अप्लाई करना बताएंगे कैसे अप्लाई करोगे। तो ये कॉस के केस में हो गया, ठीक है। अब मान लिया क्वेश्चन हो tan square theta is equal to tan square alpha, तब क्या करेंगे? तो हमारे पास फिर कॉस में कन्वर्ट करेंगे। हमारे पास एक फार्मूला होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta is equal to होता है कॉस टू थीटा। तो इस फॉर्म में इसको जो है चेंज करने की आपको कोशिश करनी पड़ेगी, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो इसमें अपान वन है और इसमें अपान वन है, तो इसमें कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दो, ठीक है। By componendo and componendo and dividendo, Hindi में योगांतरानुपात, मैंने अंग्रेजी ठीक है <laughs> योगांतरानुपात कहते हैं। देखो क्या होता है, इसको लिख सकते हैं आप one minus tan square theta, इसको लिख सकते हैं वन। अब आप कहेंगे ये तो फार्मूला नहीं होता है, चलिए मैं बता देता हूँ। अगर a upon b is equal to c upon d है तो इसको a plus b upon a minus b is equal to c plus d upon c minus d होता है। मतलब numerator plus denominator upon numerator minus denominator. तो ऐसा करते हैं वही अप्लाई करते हैं, ठीक है। न्यूमरेटर बोले तो tan square theta plus one upon tan square theta minus one, यहाँ क्या होगा tan square alpha plus one upon tan square alpha minus one. अब देखो ये जरा दिमाग में रखना पड़ेगा, ये लाना है आपको। इसको पलट दो, दोनों वैल्यू को पलट सकते हैं। क्यों? अगर ए अपान बी बराबर सी अपान डी है तो आप दोनों को पलट सकते हैं, बी अपान बी बराबर डी अपान सी लिख सकते हैं। तो पलट दो उठा करके, तो क्या लिखेंगे, पलटिंग बोथ द साइड, नहीं ऐसे ही कर दो, कोई दिक्कत नहीं। तो आएगा ये tan square theta minus one upon tan square theta plus one is equal to tan square alpha minus one upon tan square alpha plus one. अब उसको फॉर्मेट में चेंज करो। देखो चूंकि यहाँ पर ये उल्टा होना चाहिए ना, प्लस माइनस, दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा one minus tan square theta. अच्छा इसको तो लिखा जा सकता है ऐसे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, प्लस में is equal to one minus tan square alpha upon one plus tan square alpha. तो आपको दिख रहा है ये कॉस वाले फार्मूले दोनों हैं, कॉस टू थीटा का फार्मूला ये दिख रहा है आपको, है ना। तो ये क्या दिख गया आपको, दिखिए गया कि ये हो गया cos two theta is equal to cos two alpha. तो जब जनरल वैल्यू ऑफ थीटा लिखेंगे तो आएगा two theta is equal to two n pi plus minus two alpha, two से डिवाइड करो तो theta is equal to n pi plus minus alpha.
तो देखो स्क्वायर के केस में चाहे साइन हो, चाहे कॉस हो, चाहे टेन हो, तीनों के लिए सेम फार्मूले निकल के आए हैं, ठीक है। अब इसको अप्लाई करना सिखा देते हैं ना, एक क्वेश्चन कोई अप्लाई कर देते हैं <coughs> कि भाई हम कैसे इसको अप्लाई करेंगे। देखो ध्यान से, जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि भाई sine square theta is equal to one by two है। अब दो तरीके हमारे पास हैं, आप कहोगे साइन थीटा निकालेंगे तो यह है plus minus one by root two, और एक बार plus one by root two लेकर के सॉल्व कर लेंगे जनरल वैल्यू ऑफ थीटा, एक बार माइनस लेके सॉल्व करेंगे। हम कहा नहीं भाई ऐसे नहीं करेंगे, हम हम ऐसा करते हैं इसको भी स्क्वायर के टर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। इसको वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर ले सकते हैं, और one by two, one by root two sine में किसकी वैल्यू होती है, साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू है तो होती है। तो इसको लिखेंगे sine square pi by four और ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो, theta is equal to n pi plus minus pi by four. तो स्क्वायर के केस में इस तरीके से कन्वर्ट करके लगाएंगे, ठीक है। तो ये फार्मूले हैं, इन फार्मूलों को आपको प्रैक्टिस, देखिए वैसे तो लर्निंग करनी है डायरेक्ट, डायरेक्ट फार्मूला याद कर लीजिए, ठीक है, लेकिन अब हर जगह तो प्रूफ नहीं करोगे ना जाकर के। लेकिन मान लिया किसी ने पूछा है कैसे आया बेटा, बोले बेटा ने याद कर लिया था इसे आया, ऐसा नहीं चलेगा ना, आपको डेरिवेशन आना चाहिए। तो इनकी डेरिवेशन देख लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा। डेरिवेशन नहीं आते एग्जाम में, नहीं आते मतलब नहीं आते। लेकिन मान लिया किसी ने पूछ लिया कहीं पर इंटरव्यू आपका है, बोले बताओ अच्छा कैसे ड्राइव करेंगे, आप टीचर बनने गए तो क्या करोगे जाकर के वहाँ पर कि हमने तो एलेवेंथ में किया नहीं था, इंटर में किया नहीं था, आगे जरूरत नहीं पड़ी हमको। तो इसके देख लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बाद एनसीईआरटी का एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, ठीक है। ओके, नमस्कार।